असलाम उलेकुम students, this is our science period and today the topic unit name is the human body. आप सब भाईों ने और भेनों ने अच्छे से read out कर लिया होगा, आज हम next topic पढ़ेंगे and that is living things. Living things क्या होते हैं? आज मैं आपको बताऊंगी कि living things किस किस चीज़ को कहते हैं? Human beings are also living things. लेभी नजर आ रहे हैं आपको, यह भी living things है. और नमबर टू है, plants. Plants are living things. चोटे से plants से बड़े बड़े द्राप बनती हैं ना, तो it means they are living things. Animals, नमबर त्री is animals. Animals are also living things. ग्रो करती हैं ना, देखें ममा और बेभी भी था और आपको बता है, Living things need water, air, food. यह तीन चीज़ों के बगए living things जिन्दा नहीं रह सकते हैं. हम सब को air, water और sunlight food चाहिए. अब आप यह देखें पिक्चर में. क्या है? क्या नज़र आ रहा है? A small baby girl into an old lady. अब small baby boy grows up and become a man. चोटा सा बेभी वक के साथ साथ. क्या हुआ? Man बन गए, बूड़े हो गए. और देखें ट्री, छोटा सा फ्लांट होते ने ट्री का. वो बड़ा होके क्या होता है? वो ट्री बन जाता है और हमें fruit देता है. और आपको बता है? यह पिक्चर नज़र आ रही हैं आप सब को? क्या है इस विक्चर में? कितने सारे living things हैं? बॉइ, डफ, में, कैट और क्या है? डॉग, बर्स, नांट, फ्लावर. अब हमारे इंके reading की तरफ हमारा book page 4 आज हम reading करेंगे और आपने इसके difficult words को मैंने underline किया है. आपने उन difficult words पे मुकमल focus रखना है और वो words आपको अच्छे तरीके से reading में आने भी चाहिए.